So welcome all of you to Aspect Vision. तो कैसे हैं हमारे bihar polytechnic and bihar paramedical 2024 के सभी स्टूडेंट। फाइनली आप लोग का ADMIT CARD आ चुका है एग्जामिनेशन का। आ, ये ADMIT CARD तो आ गया था रात के 12 बजे ही, बट download नहीं हो रहा था, ठीक है। क्यों नहीं हो रहा था वो भी मैं बताऊंगा। और अब जो है आप लोग का ADMIT CARD download होना स्टार्ट हो चुका है। तो कैसे ADMIT CARD download करेंगे और किन-किन चीजों को आपको ध्यान में रखना है, स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा। पॉलिटेक्निक एंड पैरामेडिकल दोनों का, यानी कि DCECE, PE, PM और PMM तीनों का मैं बताऊंगा कैसे ADMIT CARD download होगा, एकदम स्टेप बाय स्टेप। अच्छे से देखिएगा, आप तुरंत अपने फोन से कर लीजिएगा, कैफे भी दौड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो एक बार जल्दी से सभी पॉलिटेक्निक एंड पैरामेडिकल के स्टूडेंट जल्दी से लाइक कर दे इस वीडियो को, चैनल को मस्त से मस्त सब्सक्राइब कर ले और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मस्त से मस्त आप लोग ज्वाइन कर ले। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया होगा। साथ ही मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे जो है आपको इतना कम समय में तैयारी करना है, ठीक है। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, आप लोगों को मालूम है, सबसे पहले हम लोग आ जाएंगे बीसीसी बोर्ड के वेबसाइट पे, ठीक है। जैसे आप बीसीसी बोर्ड के वेबसाइट पे आ जाएंगे, ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन ही दिखेगा आपको download admit card of DCECE, PE, PM और पीएमएम। इस पे हम लोग कर देंगे क्लिक। अब देखिए ये ऑप्शन तो रात को 12 बजे ही आ गई थी, बच्चे बहुत परेशान थे, सर इसको खोल के जो है मैं यहाँ पे डाल रहा हूं अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड, स्टिल जो है यहाँ पे मेरा ओपन ही नहीं हो रहा है, तो कैसे ओपन होगा। यहाँ देखिए बीसीसी 2024, यहाँ पे बीसीसी 2024 का पोर्टल ओपन हो जा रहा था और आप लोग यहीं पे डाल रहे थे ईमेल एड्रेस पासवर्ड, तो कैसे होगा। तो अब जो है अभी जस्ट मैं चेक कर रहा था ये वीडियो बनाने से पहले, अब आपका जो है सही हो गया है पोर्टल। जैसे आप download admit card ऑफ इस पे क्लिक करेंगे तो आप DCEC पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे, देख सकते हैं DCEC, ठीक है। पहले जो हो रहा था देखिए आप बीसीसी पोर्टल ओपन हो जा रहा था, तो बीसीसी का आपने फॉर्म ही नहीं भरा तो कैसे आपका लॉगिन हो जाएगा। तो आ जाएंगे हम लोग DCEC पे, ठीक है। आप देख सकते हैं downloading of admit card has been started. जैसे आप इसको खोलेंगे, अब आपको करना है लॉगिन। लॉगिन करने का दो प्रोसेस आपके पास अवेलेबल है, ध्यान से सुनिएगा, मैं एक एक स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं। और सभी बच्चे लाइक जरूर करें इस वीडियो को एकदम फटाक से, और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे किस जिला से आप ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। चाहे आप पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट हो, चाहे आप पैरामेडिकल के स्टूडेंट हो, अब ध्यान से देखिए आपको कैसे ADMIT CARD download करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आपके पास दो ऑप्शन है यहाँ पे लॉगिन का, ईमेल एड्रेस विथ पासवर्ड। जब भी आप फॉर्म भरे होंगे तो मैंने आपको बताया था आप लोग अपना पासवर्ड अच्छे से ध्यान में रखना। तो आप सबसे पहले डाल देंगे यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस, फिर डालेंगे पासवर्ड, फिर ये कैप्चा साइन इन कर लेंगे फिर। और बहुत लोगों का हो सकता है ईमेल और पासवर्ड से साइन इन नहीं हो पाए, ठीक है। तो उनको कैसे करना है भैया, उनको कैसे करना है, तो यहां देखिए सेकेंड ऑप्शन दिया गया है रजिस्ट्रेशन नंबर विथ डीओबी।
आपको इस पे क्लिक करना है। सबसे आसान प्रोसेस ये है मेरे अनुसार, ठीक है। इससे आप तुरंत डाउनलोड कर लीजिएगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर जब आप हार्ड कॉपी आपको मिला होगा, चाहे पॉलिटेक्निक का हो या पैरामेडिकल का हो, वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहां डाल दीजिए। जैसे आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाले, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहां पे डालिए, सेम कैप्चा कोड यहां पे डाल दीजिए। और ये काम आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, बहुत आसान है। बीसीसी बोर्ड के साइट पे जाना है, download admit card पे क्लिक करना है, ये पोर्टल खुलेगा और यहां पे आप लोग ईमेल एड्रेस विद पासवर्ड से कर सकते हैं या registration number date of birth. तो चलिए मैं फटाफट registration number date of birth captcha डाल के लॉग इन कर लेता हूं। उसके बाद मैं बताऊंगा कि ADMIT CARD कैसे डाउनलोड होगा। एक सेकंड का काम है, चुटकियों में डाउनलोड होगा, चुटकियों में, ठीक है। चलिए अब हम लोग मान लेते हैं कि आपने लॉगिन कर लिया, ठीक है। उसके बाद आपका कैसा पोर्टल आएगा, आपका आएगा इस प्रकार का पोर्टल, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, यहाँ पे आपका जो जो आज जो चीज का आपने फॉर्म भरा होगा वो होगा, यहाँ पे आपका नाम लिखा होगा। और देख सकते हैं जैसे फॉर्म जब भरे होंगे तो यहाँ पे प्रिंट हार्ड कॉपी आता था, अब यहाँ पे आएगा आपका option download admit card. Download admit card मैं गौर से आपको जूम करके दिखाऊं तो देख सकते हैं आप लोग, ये जस्ट अभी का है, अभी जस्ट मैंने download DCECE 2024, ठीक है। Download admit card, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपका ADMIT CARD हो जाएगा डाउनलोड। चाहे फोन से कर रहे हैं तो फोन में हो जाएगा, सिस्टम में कर रहे होंगे तो सिस्टम में हो जाएगा। और ADMIT CARD download होने के बाद कुछ इस प्रकार से आपका ADMIT CARD आ जाएगा। अब यहां पे भी बहुत सारी चीजें आपको समझने की जरूरत है, जो कि मैं एक एक करके समझाता हूं, टेंशन नहीं लेना। आप Aspect Vision पे हैं, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना। लेकिन उससे पहले मैं कुछ बात बताना चाहूंगा कि आप लोग सबसे पहले हमारा व्हाट्सएप ग्रुप मस्त से मस्त ज्वाइन कर लो। पॉलिटेक्निक एंड पैरामेडिकल का व्हाट्सएप ग्रुप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया होगा, मस्त से मस्त ज्वाइन कर ले, क्योंकि हम लोग सभी अपडेट आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करते रहें। मस्त से मस्त ज्वाइन एकदम कर ले। दूसरा बात, bihar paramedical के कितने स्टूडेंट देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में बताइए। आप लोग के लिए ब्रह्मास्त्र क्लास चल रहा है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, एक भी रुपया नहीं, ये पेड बैच नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे यूट्यूब पे चल रहा है डेली छह बजे शाम में। अभी भी देखिए शेड्यूल किया होगा लाइव सेक्शन में, डेली शाम में छह बजे। और अगर आप सही में चाहते हैं पैरामेडिकल क्रैक करके आप जीएनएम लेना, एएनएम लेना, डी फार्मा लेना, आप इस क्लास को मिस बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि इस ब्रह्मास्त्र क्लास में डेली जो है हम लोग आपको 30, 40, 50 क्वेश्चन कराते हैं हर सब्जेक्ट से, फिजिक्स से, केमिस्ट्री से, जीके से, हिंदी से, इंग्लिश से, सभी से। और उस 50-30 क्वेश्चन में से 100% है वहीं क्वेश्चन आएगा। और ये सीरीज जो है स्टार्ट हुआ है लगभग 10-15 दिन से चल रहा है सीरीज। जो न्यू बच्चे देख रहे हैं ये फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको एक रुपया चार्ज नहीं किया जा रहा, लेकिन बेहतरीन आपको पढ़ाई, बेहतरीन क्लास आपको अवेलेबल कराया जा रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, डेली शाम को 6 बजे। तो टाइम याद रखिए, डेली शाम को 6 बजे, डेली 6 बजे आपको लाइव क्लास करना। इसके लिए आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में मस्त से मस्त ज्वाइन कर ले, आपको अपडेट मिलते रहेगा क्लास का, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं ADMIT CARD के ऊपर। और यहां तक वीडियो देख लिए हैं, that means आपको पसंद है वीडियो तो जल्दी से लाइक कीजिए, लाइक कीजिए एकदम फटाक से, एकदम 1000 लाइक इस वीडियो पे होना चाहिए। और चैनल को मस्त से मस्त सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए सबसे पहले अब यहां पे आपको कुछ चीजें जो हैं देखना। सबसे पहले देखिए ये ADMIT CARD है, यहां पे आपका कोर्स ग्रुप देख लेना है। दो तीन चीज का यहां पे आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको देखना है कोर्स ग्रुप। क्या देखना है? Course group. जैसे कि आपका अगर पॉलिटेक्निक होगा तो कोर्स ग्रुप में लिखा होगा पीई, यानी कि पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग, ठीक है। अगर आपका पीएम होगा, अगर पैरामेडिकल होगा तो आपका लिखा होगा पीएम, अगर आपका पैरामेडिकल मैट्रिक लेवल होगा तो आपका लिखा होगा पीएमएम। यहां पे आपका एड्रेस वेरीफाई कर लीजिएगा, ठीक है। यहां पे आपका सब डिटेल दिया गया होगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज सेंटर, कि मेरा एग्जामिनेशन सेंटर कहां गया, वो आपका दिखेगा यहां पे, centre of examination, Saraswati Vidya Mandir, Srinagar road, Purnia. जैसे इनका सेंटर ये दिया गया है, ठीक है, पूर्णिया में इनका सेंटर है। उसी प्रकार आपका सेंटर यहां पे दिया गया होगा। आप सेंटर देख लेंगे, सेंटर देख लिए। उसके बाद आप देखेंगे एग्जामिनेशन डेट। अब बोलोगे सर एग्जामिनेशन डेट कहां मिलेगा, ऊपर में कहीं लिखा हुआ ही नहीं है। तो एग्जामिनेशन डेट देखिए यहां पे है, एग्जामिनेशन डेट और टाइम आपका यहां दिया गया है। अब यहां पे ध्यान से आप लोग देखिए, अगर आप पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग के लिए फॉर्म भरे थे, आप पॉलिटेक्निक का कर रहे हैं, तो आपका एग्जाम है 22 जून को। 22 जून को एग्जाम है, समय है 11 बजे सुबह से सवा एक बजे तक आपका एग्जामिनेशन होने जा रहा है। ये पॉलिटेक्निक के लिए है। वहीं मैं बात करूं पैरामेडिकल और पैरामेडिकल मैट्रिक लेवल का, तो इसका एग्जामिनेशन आपका कब है? 23 जून को है। कब है? 23 जून को है, जिसका समय है पैरामेडिकल इंटरमीडिएट लेवल का 11 बजे से सवा एक तक, उसके बाद मैट्रिक लेवल का 2 बजे से शाम के सवा चार बजे तक। ये आपका है date and time of examination. क्या है ये? Date and time of examination. अब आप समझ गए। उसके अलावा कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस यहां पे दिए गए हैं जिसको आपको अच्छे से पढ़ लेना। जैसे कि देख सकते हैं आपको क्या-क्या लेके जाना है, ये भी आपके मन में सवाल चल रहा होगा कि सर हम क्या-क्या लेके जाएंगे। तो आपको ADMIT CARD तो लेके जाना ही है, साथ में कोई एक आईडी प्रूफ रख लेना है। आधार कार्ड रख लीजिए, पैन कार्ड रख लीजिए, वोटर आईडी रख लीजिए, एक प्रूफ आपको आईडी का ले जाना है। साथ ही यहाँ पे जो है कुछ इंस्ट्रक्शंस और दिए गए हैं ओएमआर के रिलेटेड, आपका कुछ आ, लिखने के, कुछ पढ़ने के लिए, क्योंकि ऐसा कई बार आपने सुना होगा कि आपका एग्जामिनेशन में जाके जूता खुलवा देता है, शर्ट खुलवा देता है, टी शर्ट खुलवा देता है, तो इसलिए पहले से ही इंस्ट्रक्शन दे दिया गया है। यहां देख लीजिए, चप्पल एवं हाफ शर्ट कुर्ती पहनकर आवे। पहली बात, फुल स्लीव नहीं चलेगा। अगर आप लड़के हैं फुल स्लीव नहीं चलेगा, अगर आप लड़की हैं तो भी फुल जो है कोई भी कपड़ा नहीं चलेगा, ठीक है। दूसरी बात, जूता आप लोग नहीं पहन के जाइएगा, चप्पल पहन के जाइएगा, जाइएगा भी तो वहां खुलवा देगा जूता। जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं, ठीक है, वो सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जूता पहन के मत जाइएगा, नहीं तो आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। क्लियर है? तो इसलिए हाफ शर्ट पहन के जाना है। लड़की लोग कुर्ती पहन कर आवे, टी शर्ट आप पहन के जा सकते हैं, लेकिन हाफ टी शर्ट, ठीक है। अब देखिए यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, जो पर, जो जूता पहनकर आएंगे उन्हें परीक्षा केंद्र के परिसर में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। साफ साफ यहां पे आपका लिखा हुआ है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इसीलिए जूता आपको खुलवा दिया जाएगा, तो खुलवाने से क्यों, पहन के ही क्यों जाना, इसलिए ये सब चीज का आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए एक चीज और यहां पे देखना है आपको, रिपोर्टिंग टाइम। अब देखिए रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है बुआ, यहां पे कितना है, आठ बजे रिपोर्टिंग टाइम है। अब आपका एग्जामिनेशन तो देखोगे आप ध्यान से, तो एग्जामिनेशन तो ग्यारह बजे है, तो आपका रिपोर्टिंग टाइम आठ बजे क्यों दिया गया? क्योंकि वहां पे बहुत लंबी प्रोसेस होती है, चेकिंग से लेके एंट्री से लेके सभी चीजें, तो आपको रिपोर्टिंग टाइम तक पहुंच जाना है, रिपोर्टिंग टाइम तक पहुंच जाना है। इसीलिए सभी स्टूडेंट जो है एग्जाम से एक दिन पहले ही निकले, एक दिन पहले ही निकल ले अगर सेंटर दूर है, क्योंकि आठ बजे पहुंचना है, या अगर सेंटर आसपास के जिला में है, बगल में है, तो आप लोग जो है निकल सकते हैं सुबह में, कोई इशू नहीं, ठीक है। तो आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका सेंटर कहां पे दिया गया है, ठीक है। Thank you so much all of you, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a great day, best of luck all of you, best of luck, धन्यवाद। लाइक कर दीजिए जल्दी से एकदम फटाक से।